और फिलहाल देखिए, जोधपुर सेंट्रल जेल में बंद आसाराम को मुंबई शिफ्ट किया जा रहा है। इलाज के लिए आसाराम को मुंबई शिफ्ट किया जा रहा है। जेल से एयरपोर्ट तक भारी पुलिस जाब्ता भी तैनात किया गया है। बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। जोधपुर सेंट्रल जेल में बंद आसाराम को अब मुंबई शिफ्ट किया जा रहा है, जिसकी तस्वीरें आप देख पा रहे होंगे। इलाज के लिए आसाराम को मुंबई शिफ्ट किया जा रहा है। ऐसे में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जेल से लेकर एयरपोर्ट तक भारी पुलिस जाब्ता तैनात किया गया है। दो तस्वीरें फिलहाल आप देख पा रहे होंगे। चप्पे चप्पे पर पुलिस प्रशासन की तैनाती नजर आ रही होगी। जोधपुर सेंट्रल जेल से आसाराम, जिन्हें कि मुंबई अब शिफ्ट किया जा रहा है। और जो जानकारी सामने आ रही है, जो वजह सामने आ रही है शिफ्टिंग की, इलाज के लिए आसाराम को मुंबई शिफ्ट किया जा रहा है। मेरे साथ मेरे सहयोगी शिवप्रकाश जोधपुर से फोन लाइन पे जुड़ चुके हैं। शिवप्रकाश, क्या कुछ जानकारी आपके पास?
जी, मैं बताना चाहूंगा कि आसाराम के स्वास्थ्य को लेकर लगातार इलाज के लिए राजस्थान हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में पेरोल की याचिकाएं लगाई गई थी, लेकिन हर बार वे याचिका खारिज हो रही थी। लेकिन कुछ ही दिनों पहले आसाराम की एक बार फिर तबीयत बिगड़ी और उन्हें एम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया। उस दौरान हाईकोर्ट में आसाराम की एक और पेरोल लगी गई, जिसमें कहा गया कि वह मुंबई का एक आयुर्वेद अस्पताल है, वहां उपचार करवाना चाहते हैं। इसको लेकर के राजस्थान हाईकोर्ट ने उनके स्वास्थ्य कारणों को देखते हुए सात दिन की सशर्त पेरोल दी है और काफी कड़ी शर्तें उसमें लगाई गई है। पुलिस सुरक्षा के बीच अभी आसाराम को मुंबई ले जाया जा रहा है। कुछ ही देर पहले उन्हें सेंट्रल जेल से रवाना किया गया और अब वो एयरपोर्ट जो पहुंचे हैं तो कुछ ही देर में वो मुंबई से फ्लाइट से जाएंगे, जहां सात दिन उनका उपचार होगा, जिसमें दो व्यक्तियों को उनके साथ रहने की अनुमति दी गई है, जिसमें उन्हें पुलिस वेरिफिकेशन के बाद दो जो अटेंडेंट हैं वो साथ रखे जा सकेंगे। जो हॉस्पिटल परिधि है उसकी एक किलोमीटर की परिधि में कोई समर्थक एकत्रित नहीं होंगे और किसी आदमी से वे नहीं मिलेंगे, मीडिया से बातचीत नहीं कर पाएंगे। कुछ इस तरह की शर्तें उसमें लगाई गई है। तो कहीं कहीं आसाराम के लिए हालांकि थोड़ी राहत की बात है कि उन्हें जब एक सितंबर दो हजार तेरह को यहाँ सेंट्रल जेल से गिरफ्तार कर सेंट्रल जेल में लाया गया था, उसके बाद लगभग ग्यारह साल बाद आज उन्हें सेंट्रल जेल से बाहर पेरोल के रूप में निकाला गया है।
जी
तो अब आसाराम को सात दिन के उपचार के बाद देखना होगा कि क्या यह पेरोल अवधि बढ़ाई जाती है या तीन तारीख को आसाराम वापस सेंट्रल जेल में आते हैं। जी।
बिल्कुल शिवप्रकाश, पूरे मामले पर नजर बना रखिएगा, अपडेट आपसे लगातार लेते रहेंगे। फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और फिलहाल आप तस्वीर भी देख पा रहे होंगे जोधपुर से कि किस तरह से मिलिट्री के जवान भी एयरपोर्ट के बाहर तैनात किए गए हैं। चप्पे चप्पे पर पुलिस प्रशासन की मौजूदगी है, कोई भी चूक ना हो इसको लेकर पूरी तैयारी की गई है। ऐसे में देखना होगा कि सात दिन के ट्रीटमेंट के बाद में क्या उनको वापस लाया जाता है या फिर नहीं।